Hello students, welcome to the CM classes. Students, आज का जो हमारा सेशन होने वाला है वो कृषि एग्रीकल्चर का पार्ट थ्री होगा। इससे पहले मैंने कृषि के टू पार्ट्स बनाए हैं, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप इसको अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। Let's start.
स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने कृषि, उसके प्रकार और मुख्य फसलों के बारे में पढ़ा और आज का जो हम सेशन करने जा रहे हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट सेशन है। चलो आज की शुरुआत करते हैं। और आज का हमारा पहला जो टर्म है वो है खाद्य सुरक्षा नीति। खाद्य सुरक्षा नीति को करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि खाद्य सुरक्षा होती क्या चीज़ है। वैसे हम ज़्यादा इसके बारे में डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि नाइन्थ में इकोनॉमिक्स के बुक में हम इसके बारे में डिटेल से पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हम इसके बैक में जाएंगे। तो खाद्य सुरक्षा क्या होती है? खाद्य सुरक्षा के तीन रूप से इसके तीन घटक होते हैं। सबसे पहला घटक होता है खाद्यान्न की उपलब्धता, कि हमारे पास खाद्यान्न कितना उपलब्ध है। दूसरा, पहुंच में होना, कि लोगों की ये पहुंच में है या नहीं है। ओके, तीसरी इसकी घटक है सामर्थ्य, मतलब लोगों के पास खाद्यान्न को खरीदने के लिए पैसा है या नहीं। ओके, इन तीनों के मिलाकर खाद्य सुरक्षा बनती है। जैसा कि आपको पता है कि हमारे देश में काफ़ी गरीबी है, ऐसे कई लोग हैं जो खाद्यान्न को खरीदने में समर्थ नहीं हैं, इसलिए सरकार ने खाद्य सुरक्षा नीति को अपनाया है। ओके, एक खाद्य सुरक्षा नीति होती क्या चीज़ है? भोजन मनुष्य की एक आधारभूत आवश्यकता है। देश में प्रत्येक नागरिक को ऐसा भोजन मिलना चाहिए जो उसे न्यूनतम भरण पोषण का स्तर प्रदान करे, अर्थात वो अपना पेट भर सके। और यही क्या कहलाता है? खाद्य सुरक्षा कहलाता है। और इसके लिए सरकार ने क्या किया है? सभी लोगों को, भारत में सभी वर्गों के लोगों के लिए खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से भारत सरकार ने स्कूलों में मिड डे मील योजना चला रखी है और देश के अन्य गरीब लोगों के लिए खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से खाद्य सुरक्षा अधिनियम अध्यादेश 2013 जारी किया है। देश के सभी लोगों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध करवाने के लिए सरकार ने दो घटकों की रचना की है। पहला घटक कौन सा है? बफर स्टॉक। दूसरा कौन सा है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली। इन दोनों के बारे में हम डिटेल से भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम करने जा रहे हैं बफर स्टॉक, कि बफर स्टॉक होता क्या चीज़ है। सरकार का मुख्य लक्ष्य लोगों के, देश के प्रत्येक व्यक्ति को खाद्यान्न उपलब्ध करवाना होता है। इससे निर्धन लोग भोजन प्राप्त कर सकेंगे। सरकार किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खाद्यान्न खरीदती है, मतलब एमएसपी पर खाद्यान्न खरीदती है और फिर उसे भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के गोदामों में क्या करती है? स्टोर करती है। केंद्र सरकार केंद्र सरकार बफर स्टॉक के रूप में प्रत्येक फसल के सुरक्षित भंडारण की व्यवस्था करती है। बफर स्टॉक लोगों को खाद्य सुरक्षा की गारंटी प्रदान करता है। नेक्स्ट क्या आता है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली। ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या होती है? भारत सरकार द्वारा उचित कीमतों पर अनाज पहुंचाने के लिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अपनाया गया है, ताकि सभी लोगों को आसान मतलब सस्ते दरों पर खाद्यान्न उपलब्ध हो जाए। इसमें सरकार सस्ते मूल्यों की दुकानों के माध्यम से उपभोक्ताओं को खाद्यान्न उपलब्ध कराती है। जिस प्रकार क्या चीज़ें गाँव और शहरों में क्या होता है, छोटे डिपो खुले होते हैं और उसके माध्यम से जो गरीब लोग हैं, बीपीएल है, एपीएल है, वो सारे क्या करते हैं, खाद्यान्न खरीदते हैं। सरकार ने क्या किया हुआ है कि इसके लिए सरकार ने लोगों को दो श्रेणियों में विभाजित किया हुआ है। पहली श्रेणी कौन सी है? गरीबी रेखा से नीचे, मतलब बीपीएल, मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन, तथा गरीबी रेखा से ऊपर, मतलब एपीएल, अबव पॉवर्टी लाइन। इन दोनों वर्गों के लिए सरकार ने क्या किया है, अलग-अलग कीमतें निर्धारित की हैं, ताकि क्या हो कि लोगों को आसान, मतलब क्या है कि आसानी से सस्ती दरों पर अनाज उपलब्ध हो पाए। जैसे कि क्या चीज़ है, बीपीएल परिवारों को एक रुपये किलो मोटा अनाज, दो रुपये किलो गेहूं, तीन रुपये किलो चावल या बीस रुपये किलो दाल प्रदान की जाती है। इस प्रकार चीनी और अन्य प्रकार के खाद्यान्न तेल भी लोगों को सस्ते दरों पर दिया जाता है। और सरकार इसके लिए क्या करती है, सस्ते मूल्य की दुकानों की क्या करती है, उनकी रचना करती है। लोगों को उसके लिए क्या मिलता है, प्रॉफिट मिलता है या उन्हें क्या मिलता है, कमीशन मिलता है। इस प्रकार से कि जो गरीब लोग होते हैं उन्हें वहाँ से सस्ती दरों पर अनाज मिल जाता है। अब नेक्स्ट आगे क्या आता है कि सरकार ने कृषि के सुधार के लिए क्या-क्या कार्य किए हैं। ओके, तो इसकी हम क्या हेडिंग ले सकते हैं, सरकार द्वारा किए गए संस्थागत सुधार, कि सरकार ने कृषि के क्षेत्र में क्या-क्या काम किया है। सबसे पहले सरकार ने क्या किया है कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना की है। ऐसा क्यों किया है? ऐसा इसलिए किया है क्योंकि क्या हो कि कृषि के आधुनिकीकरण के लिए इसका, इसकी स्थापना की गई है, ताकि कृषि क्षेत्र में नए-नए अनुसंधान हो सकें और नई-नई खोज हो सकें। सेकंड क्या आता है आपका कि किसान क्रेडिट कार्ड और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना। किसानों के लाभ के लिए भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना की शुरुआत की है, ताकि किसान अपने काम को अच्छे से कर सकें, उन्हें कोई दिक्कत ना हो। नंबर तीन, क्या कि आकाशवाणी और दूरदर्शन के माध्यम से किसानों को मदद। सरकार ने क्या किया है कि आकाशवाणी और दूरदर्शन के माध्यम से भी खेती बाड़ी कार्यक्रम तथा कृषि पर आधारित बुलेटिन प्रसारित करके कृषि उत्पादन में वृद्धि करने के लिए किसानों की काफ़ी मदद की है। इसके अलावा क्या किया है सरकार ने कि फसलों का न्यूनतम मूल्य निर्धारण, किस सरकार ने क्या किया है, फसलों के लिए क्या किया है, न्यूनतम मूल्य निर्धारण की व्यवस्था भी की है। किसानों को बिचौलियों और दलालों के शोषण से बचाने के लिए न्यूनतम सहायता मूल्य और कुछ महत्वपूर्ण फसलों के लाभदायक खरीद मूल्यों की सरकार क्या करती है, घोषणा करती है, जिससे किसानों को क्या पहुंचता है, लाभ पहुंचता है। नेक्स्ट क्या आता है, जमींदारी प्रथा की समाप्ति। सरकार ने क्या किया है, जमींदारी प्रथा की समाप्ति कर दी है। इससे भी क्या हुआ है, कृषि क्षेत्र में काफी सुधार हुआ है। नेक्स्ट आगे सरकार ने क्या सुधार किया है, छोटी छोटी जोतों की चकबंदी। मतलब क्या किया है सरकार ने, छोटी छोटी जोतों की मतलब उसके एरिया की चकबंदी, उसको उसकी सीमा निर्धारित करके उन्हें आर्थिक रूप से क्या बनाया है, उपयोगी बनाया है। इसके अलावा समय समय पर सरकार ने क्या किया है, अनिश्चितता को दूर करने के लिए भी काफ़ी योजनाएं चला रखी हैं, ताकि किसान ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, इससे लाभ उठा सकें।
वेल स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर हमारा यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Till then stay home, stay safe, stay healthy. जय।